इसी ही क्लासिक मूवीज देखने के लिए सब्सक्राइब करें, बॉलिवुड ख्लासिक और बेल आइकन को प्रेस करें करें। कर दो डिर यूगा है। कर दो कर दो कर दो कर दो कि इस ने जाल जुन समा सब गयाद कि वरना हम धिल आजिके कांशे बड़े बे आगरू हो कर सेरे खूंचे से हम निखले जो मेटा फिर निकाले गए ने यार मजाक मत कर मेरा मूट बहुत खराब है क्या हुआ वकीज साब होना क्या था छे महीने का किराया रह गया था आगया कमख्त तो तराम एक मूजी पहलवान को लेके और सामान वह वकीज साब के बाहर बैड बरी बैड माँ खुटकुशी करना चाहता हूं जगत मुझे मत रोकना कैसे रोक सकता हूं दो मेरे पास तो अब करजा देने के लिए एक पैसा भी नहीं पैराज के लिए तो कुछ होगा हाँ एक खोटी द्वन्नी है तुलेल तैंक्यू यार तैंक्यू अगर तू इस वक्यानी होता तो मेरे पास ज्यार खाने के लिए भी पैसानी होता हूं तैंक्यू एक्सौशी जगर अलविदा दो अलविदा तुन्यार जे मेरी समाधी पर कभी-कभी फूल चढ़ा दिया करना है धब रहें नहीं वफील सार जिन लोगों के केस लड़कर आपने उनको जेल खाने पहुंचाया है वो और उनके रिष्टेदार आपकी समाधी पर फूल भी चढ़ा देंगी और घी के चिराग भी चलाएंगी बदमाश अच्छा देख जगर मैं मकान की तलाश में जा रहा हूँ और ये मेरा समाल पड़ाएंगी अगर मुझे मकान मिल गया तो तुझको टेलीफोन कर दूँगा समाल लेके चले आप ताचा हुम चेहरे मुहरे से तो शरीफ खराने के मालूम होते जहां लेकिन घर भी मुझे पिछले मालिक मकान का हवाला चाहीए हवाला जहां उनका साटीट टिकट आप के बारे में साटत चाटत साटीट टिकट नहीं समझते आप सब्सके चाजी किबला उनका स्टीट लेने तो बहुत जूर जाना पड़ेगा जो क्यार्ट करूं अच्छे खासे थे एक ठीकाई भगवान का नाम लिया और पर लोग को सिधार गए नाम था तो था राम जाहौल विला खुबत खैर उसके पहले वाले मालिक मकान का साटीट टिकट तो आपके पास जरूर होगा अजी खिबला उनका स्टिकेटी तो लेने गया था फिर क्या हुआ मौलाना मुसल्ला बेशाय नमाज पढ़ रहे थे सज्दे में जो गए तो सर नहीं उठाया कलमा पढ़ा और अल्लाह को प्यारे हुए आप वकील है या मौत का फरिश्टा महर्बानी करके चले जाईए यहां से मुझे अल्लाह को प्यारा नहीं हो ना खुदा के वदल से चार भीव यहां है मेरी माशाला आपकी चार जिन्या है खुदा जाने कब बखेड़े खड़े हो जाए मैं वकील हुए का माँगा आपके और आपके अउलाद की बात समझ में आती है जाएए दिया मकाना आपको जुक्रिया जुम्मन खाण आमाओ जुम्मन खाण देखो दिगंबर बाबू के नीचे वाला हिस्टा वकील धाप को दिखा दो कि बहुत बहुत शुक्रिया नवाब सहाब और सुनिये आपके उपर वाला हिस्टा बाबू दिगंबर नापका है उनको किसी किजिन की शिकायत का मौका नमें की हर्गेज नहीं मैं तो बहुत प्रेमी आदमी हूँ बस यही नहीं नहीं जिगंबर बाबू तो प्रेमियों से वड़ीना प्रत ओहु हो हो आप समझे नहीं नवाब सहाब मेरा मतलब है मैं बहुत शांती पसंद हूँ हो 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 क्या कह रहे हैं आप अगले ताहब को भी शांती पसंद थी जिगंबर बाबू ने मार मारकम का सर तो लिया शांती की तरफ तो भूलते भी नजर में डालिएगा जी हर्किस नहीं समझें इसके क्ली है नवाब सहाब यह क्या है सारी जम्रान बिखाओ कामरा अब मिसाल के तौर पर लीजिए हाँ मिसाल के तौर पर अब मिसाल के तौर इस नालाइक लड़की को लीजिए यह जरूर तो काली सी मोटी सी भैस टाइब की लड़की मेरे सर चूपत पूद नहीं जरा ठड़िये ना कानूनी कारवाई करके अभी हाद भूए झाल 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 कि अग्ज़ बद्माश गुंडा लफंगा बद्माश गुंडा लफंगा जी वो तिनों यहां नहीं रहते किसी ने घलत बता दिया होगा आगे देखी यह मिस्टर यह शरीफों का महला है यह लफंगा पंटिया तो अंजाम बुरा होगा समझे है कितना बुरा जख्के देके निकाल दिया जाओगे कौन देगा जख्के मैं दूंगे सुभान अनला शिरू की जिए हब जख्के पर एग्निया शिर कहूंगा बच्टन इससे हुद अरे वाँ यह तो तरह कांदान हस्कार बांग कितना आया जारू छड़ी सब कुछ है फैर छोड़ी जड़ा शांती देवी मेरा नाम है रमेश कुमार बी ए ए एलल बी वकील आयो आयो तश्री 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 नहीं आई इस मतलेंगी का मतलब पूछ में आयो यह की शांती देवी कि आप उपर नात रहींगी जो धूरनी से गिरवज़ी की जो सब्सक्राइब हूँ ए उनको आता है थे आज़ा हूँ तो ष्र मुशे कर तो त्यारारा है थे लिते वाइगी आप तो से में जेलों किसी बीजा बराईगी? कोई बज़ाने ही, मैं तुम्हें ऐसा मज़ा दिखाएगी अरे ठेरो ठेरो, ये क्या हो रहा है? क्या मामला है? बाबुजी, इननजाने काह से नावाब साब ने इस गुंदी को यह ला कर रखा है मैं उपर नाच रही थी, और इसने नीचे से छट में बाज गुसेर दिया आकर पूछती हो तो गंदी बाते करता है जो ज़नाब, ये क्या हरकत है? नमस्ते बाबुजी, आप शायद शके हुए हैं? तश्रीफ रखी, रहने दीजिए मेरी तश्रीफ को जहां है, मैं पूछता हूँ, ये क्या हरकत है? तश्रकत तो आप देखी रहे हैं, पूछने की क्या ज़रूरत? अच्छा, एक सो चोरी उपर से सीना जोरी जी नहीं, नीचे से सीना जोरी पूले चटे हुए घुंडे मालम होते हो, नहीं चटे हुए, वकील हुए, वकील हुए, चारों तरस मेरी वकारत के जचंडे गाड़ा है, और एक उनमें से लाके मेरी चटमे गाड़ा है, जी रहने दे बेटी, इस बात को यूही, मैं आभी पूलाता हूँ, अगर जेल ना भेजा दो मेरा नाम नहीं, आप वकार तखलीव करते हैं, पूलीस मेरा कुछ नहीं बकार सकता है क्यों नहीं डिकार चक्ति आपके पास कॉषिए आपके पर वो Сवेत अधी जोट बिकों कृड्र मैं तुछ नहीं तुछ ल fällt नहीं किस भीडिया होता आपके फुझ नहीं कोई थुझने कोई फुझने से फुझने में अथ बाबु दिगंबरनाच बात क्या हुए वो तो बड़ा शरीफ आदमी है शरीफ अरे याद रखिये नवाब साहब जब तक वो बदमाश उस मकान में मौजूद है कोई भला आदमी वहाँ नहीं आ सकता मगर बाबु जी आप मकान को छोड़ते हैं मैं उसे निकाल दूँगा ये नहीं शुक्रिया मैं अपना दूसरा इंतिजाम कर तुका हूँ ये रही आपके मकान की चाबिश नमस्तु जुम्मन खान हमें जुम्मन खान देखिए उस वकील के बच्चे की हरकत कमबक्त न आते ह पुराना किरायदार निकाल भगाया जह जाना तो अब कर दो मेरे काबिश दोस्त मिस्टर जयाल का कहना है कि मेरे मुश्कल मिस्टर पेम कुमार ने सुख्देवी का अगवा किया ये बिलकुल बेबुनियाद बात है माई लॉड नमबर आने जूरी देखिए मिस्टर पेम कुमार के तरह किया ऐसी भोली और मासूम सूरत केंतान दुन मेरे कि चायद वकील सफाई इस बात को भूर है कि सुख्देवी एक नाबालिगा है राक्सिक रिपोर्ट इस बात को फाबिद कर चुकी है और एक नाबालिगा को उसकी माबाब की इजाद के बगएर ले जाना एक संगीन जुर्म है वकील सफाई को इस बारे में कुछ कहन है कि बालिग और नाबालिग का सवाल एक बड़ी नाजुक सी बात है मेलोड मिसाल के तौर तर आप एक आप कहना कर चाहते हैं तिरफ रिच्नी सी बात मेलोड के जिस उमर में हमारे देश की लड़किया जीवन के सारे पराइश समझने लगती है उसी उमर में दूसरे तो इसको फैसला करने से पहले ये सोच लेना चाहें कि सब्देश का कानून गरम देश में लागू नहीं हो सकता और अगर आता हुआ तो देश भर के हजारों प्रेमियों का जीवन उचर जाएगा माई लॉड लोग मौपत जीव गाना बंद कर देंगे और मौपत जीव मुझे और कुछ नहीं कहना है फैसला आपके हास में है आप चाहें महबत को जिला देए चाहें उसका अक्टा घोटालू लॉड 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 मेरी जान मुकर्मा जित लिया है अभी सब्सक्रत रुग ही नहीं होता है तुमहरी मैबूब अगर मुद्धई और मुद्धाले के बियानात सुनने के बाद ये अदालक पैसला करती है कि मुकमाद सुखदेवी को उनके माता पिता के हवाले कर दिया जाए और फ्रेम कुमार वजद राम कुमार को अख़वा के जुरम में दो साल कैद बामुशक्त की सजा दी जाती है तुम्हारा हाथ तुम्हारी महभूबा के हाथ में होगा आ जाते हैं काला को तुम्हारा हाथ तुम्हारा हाथ तुम्हारी महभूबा के हाथ में होगा आ जाते हैं काला को तुम्हारा हाथ बड़े मस्त इंसान मालूँ होते हैं अच्छा तो Mr. Ramesh बाइ मौफ कीजिये मैं आप लोगों को मकान नहीं दूगा हम लोगों में क्या बुराई बामसाफ आप लोग नाहक मेरा सर खा रहे हैं मैंने कह दिया कि आप लोगों में से किसी को मकान नहीं दूगा किराया देंगे मैंने तैंक कर लिया कि मकान दूगा तो किसी बूड़े को जवान को नहीं आप लोग दिश्रीव ले जाईए कर लिया मैं तैंक कर लोग लोगों में दूगान दूगाई कर लोगों में दूगाई कर दो दूगान आप कौन साहब हैं? कोई बात नहीं, कोई बात नहीं? बावाव मुझे एक चीन कहा कि हषी ज़ूर नर्जा साहव सच पूछिए तो हमें आप ही जैसे बजर्ग की कलाश थी सुभान अलाइज जए नसीब मगर कमरा हम पेंग गेस की हथियत से देना चाहते हैं पेंगेस्ट, किब्रा ये पेंगेस्ट क्या जीश है? यानि कमरे के साथ स्वर्नीचर हमारा, खाना और नाश्टा भी हमारे साथ जड़ा कला, जड़ा कला, अंधे को क्या चाहिए दुआ से? किब्रा मुझे तुआ आप जैसे लोगों की तलाश थी और किराया होगा सौर पैमावाद, बस, क्या जुल्म करते हैं ये तुप कुछ भी नहीं तो मंजूर है न आपको, मंजूर, क्या माल करते हैं आप, जगंबो नाजी, इलाची खिलाओं, जी, मैं सामान चांगे में पड़ा है, पर लेके आता हूँ जी रहने दीजिए, चांदी बेटी, मेज़ा साब का सामान कमरे में रखा दो और देखो, आज से कमरे की सफाई तुम्हारे जिम्मे, जी, आपकी खाते देख के ऐसा लगता है कि मैं, मैं, मैं अपनी सुचुराल में आगया हूँ मैं मैं जा के आगया हूँ तो ःवाँ नित वराव ने देखक का या है वाले इलाच देखिलाहू मैं मुझे खुशी है कि आपने अपने कॉलेज के सालाना डिबेट का अंदाज बिलकुल अदालब जैसे रखा है जहां के दो वकील आमने सामने बहुत करते है बहुत का मसला ये है कि शादी को काम्याब बनाने के लिए कौनसी चीज ज़्यादा दरूरी है दौनत या महबब दौनत और महबब के तरफदार अपने अपनी गाय पेश करें जैनाबे सदद और हासरी शादी जिन्देगी का सबसे बड़ा मसला है और हर मसला दिल की बजाए दिमाग से तैकिया जाता है दिमाग जानता है कीवन का हर सुक दौनत के सहरे दौनती इस्ट है दौनती ताकत दौनती इमान दौनती भगवान और अगर दिमाग का फैसला सही होता है तो शादी के लिए मुहबच की जरुत नहीं? जौलक की जरुत जनावी सदर और हाज़ी किसी दिलवाले ने कहा है मुहबच दुनिया में सब कुछ हथी है मुहबच नहीं है तो कुछ भी नहीं है मैं अपनी दोच से सवाल करूंगी शादी जैसे प्यारे सम्मंद को सोने चान्दी के धागों से बानना कहां कि अकल मंदी है शादी दो इंसानों का जीवन साथ है दो आत्माओं का मेरी ये कोई इंपोर्ट एक्पोर्ट का बिज़िस नहीं जहान अफान उस्तान बिखा जाए आप ये कहना चाहती है मुहबद करने वालों को दौलत की जरुरत नहीं जी नहीं सिर्फ इतना मुहबद को दौलत की चाहत नहीं है ये सोदा है दिल का तिजारत नहीं है इसका मतलब है कि आपना चांत है शांती देवी फूल रही है हाली पेट न मुहबद होती है और न शायरी मैं तो यहां तक कहूँ कि काम्याब शादी के लिए किसी दौलत मन बूड़ों से नाता जोड़ना कहीं बहता है पनिस्पत किसी निकम में नौजवान के जो चांतारों की सेर करा सकता है पेट के आग में ही बुझा सकता और जब पैसे के लिए किसी बूड़े से नाता जोड़ा जाता है तो जवानी खून के आंसुर होती है दुनिया के सारे आराम जहरेले नाग बन कर ड़स्ते है मेरा ख्याल है प्यार के साहरे सारे जीवन फटे कपड़ों में काटा जा सकता है लेकिन प्यार खोकर दौलत के साहरे पल भर भी जीना मुश्किल है जिस महबबत तर मेरे दोस्त को इतना नाज है वो सरसर दीवान की है बेकार इंसानों का काम अगर ये सख है तो सावितरे ने क्यों ताच छोड़ा तीता ने क्यों बनवास लिया पदमे ने क्यों आग में जल मरी मीरा ने क्यों जहर का प्याला पिया कोई तो सुख होगा बरना मुहबबत की मारी दम तोड़ते समय ये न कहती कागा सब तन खाईयो चुन-चुन खाईयो मा दो नैना मत खाईयो मोहितिया मिलन किया ती मेरा ने ये भी कहा है जो मैं ऐसा जानती प्रीच की ये दुख हो है नगर जंदोरा पीष्टी रीच न करियो को मेरी दोस्त पुराने किसे पढ़तर वक्ती पुकार भूल रही आज जिन्दगी का सबसे बड़ा सवाल मुहबत नहीं पैसा है, रोटी है, कपड़ा है किसी शायर में क्या खूब कहा जब जेब में पैसे बजते हैं जब पेट में रोटी होती है उस वक्त ये जल्दा हीरा है उस वक्त ये शबनम होती है अरे क्या तुम से कहूं दुनिया वालो क्या प्यार सी दौलत होती है हर दाग जिगर एक हीरा है हर अश्ट का कत्रा मोती है पर पापों से उड़े जब होश अपने हम आँख लेडा ना भूल गए अब पेट बजाते ठुरते हैं हम प्यार का गाना भूल गए जब प्यार के बंदे हो बैठे जिन्हा का पसा ना भूल गए अब होश की बातें मत पूछो हम होश में आना भूल गए इस मुकाबले की जीत के बारे में जजों का फैकला मैं आप उसनाता हूँ पहला इनाम मिस चांची दूसरा इनाम मिस चंचल मुझे आपको दूसरा इनाम मिला है हाना कि मेरी राय में आपके खैलाज ज्यादा सही है अगर आपको मेरे खैलाज पसंद है तो समझी मुझे पहला ये नाम मिला हाई ये रैया उसाया क्या देख रही है वो चंचल खिक जी दौलत है जालम के पास और सिर्फ ही शादी नहीं की किसी खुशनसीफ होगी वो लगसी जिस्ते ये शादी करेंगे चंचल जैल साब तुमारे बाप के बराबर है तो क्या हुआ अच्छा तुम्हे दौलत इसनी प्यारी है कि उनकी उम्र का भी खैल नहीं शादी में उम्र जाहिल लेट क्या देखती है किसी दिन रोना पड़ेगा सर पकरकर आप अपनी फिकर कीजिए ऐसी महबद की मतवाली है तो जाहिए पकरिये किसी फिकारी का हाथ लेकिन दूसरों को लेक्चर ना दीजिए मुझे क्या पड़ी है शौक से पगड़ी किसी मरियल बुड़े का हाथ शाद आप, यू शाद आप चावाश, एक मेरी तरफ से भी जोट से एक, नी जोत्रों अब ठर जार मजा आ रहा है मैं कहता हूँ नी जोत्रों हमला साब ठेके यह हमला साब क्या हाल है खाल चाल भावाट रखे हैं, चलिए खाने, खाने वहाँ क्या रखा है यह तो बहाँ चल के पता चलेगा खाने में क्या रखा लेकिन हब ड़ा साब अंदर खूल हो गया है और हम गया है हीहाँ एक लड़की ने दूसी लड़की को माट डाला माड़ना भिल कुछ खत्म कर दिया है उपड़ आ की छा के देखी ना ते जल्जी है वहिए वालाण साथ वालाण नाहा है मेरे का आदा वालाण वालाण क्या मैठ देना आया आपने जवाब नहीं आपके तरीफ की जाए है तो मुझे नहीं सुनना पिरितारी जाए यह तो यहां जाना है जांपको जाना है तो जाना है अमीनावाज आए पहुंचाये तो हाई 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 क्या खजब करते हैं आपके नाज़ू ठपाउं दुख जाएंगे ये लंबा रास्ता है अब तो मेरा पीसा छोड़िए पैठ छोड़ जाज़िए माना जनाब ने फुकारा नहीं क्या मेरा साथ भी गवारा नहीं मुख्त में बनके चल दिये तन के वला जवाब तुम्हारा नहीं माना जनाब ने फुकारा नहीं क्या मेरा साथ भी गवारा नहीं मुक्त में बन के चल दी ये तन के वल्ला जवाब तुम्हारा नहीं माना जनाब ने फुकारा नहीं यारों का चलन है घुलामी देते हैं हसीनों को सलामी बुसन की जिये जाने भी दी जिये बंदगी तो बंदगी तो लीजिये का हब माना जनाब ने फुकारा नहीं क्या मेरा साथ भी गवारा नहीं मुक्तु में बन के चल दी ये तन के वल्ला जवाब तुम्हारा नहीं माना जनाब ने फुकारा नहीं तूता फुता दिल ये हमारा जैता भी है अब है तुम्हारा इधर देखिये नजर फेकिये दिल लगी न दिल लगी न कीजिये ता हब माना जनाब ने फुकारा नहीं क्या मेरा साथ भी गवारा नहीं मुक में बन के चल दिये तन के वल्ला जवाब तुम्हारा नहीं माना जनाब ने फुकारा नहीं माशा अल्ला कहना तो माना बन गया बिगड़ा जमाना माशा अल्ला कहना तो माना बन गया बिगड़ा जमाना उनको हसा दिया प्यार सिखा दिया उनको हसा दिया प्यार सिखा दिया शुक्त्रिया तो शुक्त्रिया तो कीजिये साहब माना जनाब ने फुकारा नहीं क्या मेरा साथ भी गवारा नहीं मुक्तुम्ने बनके चल दिये तनके वल्ला जवाब तुम्हारा नहीं है वल्ला जवाब तुम्हारा नहीं है वल्ला जवाब तुम्हारा लगी जवाब तुम्हारा लगी वल्ला जवाब तुम्हारा लगी अब पर कम मुलासात होगी? बाबुजी! बाबुजी आईये जर्दी! बाबुजी इसने मुझे रासे भर मताशिया भी माने तुछ शिरफ रेके आवा माना जिप दी है अवा मैं? आदावर्ट कटना! आदावर्ट कटना! आखिर शांती ने फसा ही लिया तुम्हें! देखो जगर्ट, शांती के बारे में फिर कभी अची बात करना है अलब से शादी करने वाला शादी करने वाला बजबाट ने करना है सच कहा है सच? ये बात हुई ना कुछ? जी हो! और देखो शांती जब मिजद साब को दूद देने जाओ तो किराय की बात कर देना मुझे तेरी दीजी के पैसे भेजना है और पैसे अगर वक्त पे ना पहुंचे तो तेरा शिराबी जीजा यहां आध हमकेगा कल तक किराय मिल जाना चाहिए जो राक अल्या आजीजा अपने बाबुरी से कहूं किराय किस्ते कर न करें काली बैंक से रुपया भुना कर हदा कर दिया जाएगा अल्या जीजा कहां चली बैठो ना जल्दी क्या है और एक लफंगी को मारते मारते छोड़ा लफंगा कौन था वो क्या चाहता था जाने क्या जाता था, रास्ते में मिला और घर तक पीछा नहीं छोड़ा जुरूर कोई सच्छा प्रेमी होगा क्या गह रहे हैं, मुझे तो उसकी सूरत से नफरत है नफरत? नफरत महबद की पहनी सेरी हमा जिजा होगी, मैं चाहती ही, वो मेरा पीछा छोड़ दो आप कुछ नहीं कर सकते? नहीं, तो नहीं, आपके वो जो आए, तो मुझे बुला लेना उसको ऐसा सबस सिखाऊंगा कि बेटा जिंदर की भाल याद खेगा कोई बात नहीं अच्छा में जबती अच्छा में अच्छा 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 आप तो नाराज उसकी नहीं, क्या लेता हूँ आपका? इतनी दूर चाहा हूँ दो बात नहीं करते लगा हूँ उसे नहीं करनी कोई बात, तो फरेंच चले जाओ मास कीज़ेगा, जिसनी आप सुन्दर है उतनी गर्शाराना जरा सोची है तो साम के जोई हाँ गवरी सारी जरा सोची तो कितनी अनोखी है ये मुलाकात ये रास, ये खामोशी, ये तनहाई और ऐसे में किसी अजनभी का किसी अच्छीना प्याते लगाए आप चाहते हैं ये निसी बिल्कुल किसी अफ्ताने के हिरो हिरो इनके तरह आमने साथ हैं दिल धड़क आहा है आर्जु बेचाएन है लेकिन होँ फामोशी है नजरें मिलती हैं लेकिन रास के पाइज छुचाती है नहरबानी करके आप से ले गई पहले जरा मस्करा जीए नहीं फिरादीजी फिरादीजी नहीं वह फिर मैं भी नहीं जाता नहीं जाओगे? नहीं जाओगे अच्छी बात है अचिवाट! तुम कि रहा सिखाड़। जाए, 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 जाए मिर्वा सभड़। मिर्वा सभड़। त 김 मतरती कचाड़। मिर्जा सहाब क्या बात काया उजीजा मिर्जा सहाब वो फिरा आगया कौन आगया वो ही लखंगा इसके वज़े से हमने पिछला मकान छोड़ा पिताजी को जगा नहीं सकते उस्ता करने से उनो दारा पड़ जाता है फिका मैं को रो जीजा मैं चेला इसके लिए काफियो करो चो मुझे लेकर करो करो मैं आज उसका कीमा पनाई देता हूँ मैं शांती देवीज मिलने आया हूँ मैं उनसे महबब करता हूँ महबब? केज़ु किया हूँ तुमसे महबब नहीं कर सकती कोई जबचक्तिया है ये मेरी जिंदगी करतावाल है माला वो मेरी नाहुई से मैं जान दे दूँगा दला काया है अभी तो इतना खूइधा dizendo मैं खूँ की नदे भादू अँगा अब आप करेगा एटो जा मिर्जा की बते अब मैं तेरे बुराबे का ख्याल नहीं करूंगा जापी नियूदार सुरस्टार, लिट जानुदार ने टानुदारी ₹ सब्सक्राइस, जानुदार ! जानुदार सब्सकों नहीं तो कहँते है, लिटार नॉदारम तर्ण है। मुझे मेरी चमडी उधेर दो नहीं सोड़ूगा महाबत जांत की देवी के नाम पर जान देदूगा मुझे मादाला मिर्जा बच्छे ने मादाला मिर्जा सही बच्छे ने मादाला के स ordenaceut क справस्ति लडनाय में लड neighborhood कर दोलिया अंद भो तो 저희ली यजा में ल Kinbet कर दोलिकılar साग्त के दे praising करें, के रिजड वाया हमारे यहां जब कोई मर जाता है अजीजा तो यह बोल पड़े जाते हैं उसे मार जाला है? मरा जो नहीं लेकिन एक दिन जरूर मर जाएगा इंशाला लेकिन वहे कहा? मैंने उसको खिर्टी के नीचे फेंग गिया है अजीजा अजीजा क्यों गोती है? मैंने कब कहता इतना मारने के लिए इतना क्या बड़ा साथ किया था तिर्फ प्यारी तो गर्दा आप आज में नहीं करता ही है अजीजा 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 मुस्टिन हाराज है अजीजा जी नहीं मिर्दा का आप शमा की जेगा राज का मैंने बहुत कुछ कह दिया कोई बाद नहीं मुझे खुझ अफ्रोट है कि मैंने ऐसी सब्कत की बिचाहे की बड़ी नाजोग हालत है आप मिला एंगे हैं? कहा है वो? वो गड़ी के मोर पर मूर्चियों की दुकान है ना वहीं पर रहा है बेचाहा मुझे रख्टा है उसका घरबार कोई नहीं मल गया तो प्रिया खर्म कौन करेगा? मुझे रख्टा है मुझे रख्टा है मात कीजिए देवी जी आज मैं कोई मूर्टे नहीं बेच हूँ है मेरे दोस्त मौत के मुझे और मैं बिजनेस करूँ अरगे नहीं मैं मूर्टे खरीदने नहीं आई थी मैं उसे मिलने आई थी क्या नाम है आपका? शांती शांती? अच्छा तो आती है मुझे जिसने मेरे दोस्त को एक बेर हैं मिर्दा से पिटवाई अब और क्या चाती है आप नारात नोगे मैं उसे माफी मांगने आई थी माफी? माफी किसे मांगिएगा? उससे तो कल से आंखें भी नहीं खुली मुझे उन्हें देखने तो दीजिए प्लीज अब तो थंड़क पड़ी आपके दिल में देखा अब तो थंड़क पड़ी आपके दिल में गोने से क्या फाइदा? अगर सची हमदर्दी है तो इसके पास बैठी कुछ सेवा की जिए यह अखेला है पास बैठी मैं जरा डॉक्टर को लियाता हूँ जाइए, मैं यहीं बैठी मैं कहां हूँ मैं कहां हूँ आप दुकान में हैं मूर्ती की दुकान में तु, दुकान है ने, मैं शांती शांती, तु, शानो है तुम मुझे दिखाई को नहीं देची यह मेरी आँखों के सामने क्या शांत बेरा है भगवान आप लेटे रहिए आपकी तबीद ठीक नहीं मुझे अपने शानों को देखना है मुझे अपने शानों से मिलना है शांती तु आपके पास है, रमेश पाबू आप क्यू परशान है मेरे पास शांती मेरी शानों मेरे पास मुझे यकीन ही आता शानों मेरे पास आओ इन्हें होश आगया इन्हें होश आगया अब मैं बेहोश होने वाला हूँ अच्छा, अब मैं चलती हूँ फिर आओंगी हुआ हुआ होश आओंगी नब मैं बेहोश हो जिन्हें होश रवाई जाओंगी झाल झाल कि एगे भूले आ कि डां का बच्चा दर गजा कुण जिलाइक बाभ कि डान वां को घय hem इड़ी! इड़ी रहो अगु़ी। झाल झाल अस्तदियत कैछी है दादीजी? बहुत अच्छी ऐसा मालूम होता है कि जैसे बहुत लंबी नेंग लेकर उठा हूँ बहुत लंबी नेंग दो दिन दो राँ दो दिन दो राँ? जी हाँ आप सोते रहे और मेरी दवाई असर करती रहे और आपका बेटा दिन राँ कापकी सिवा करता रहा मेरा बेटा? जी हाँ क्या नाम है उनका? रमेश बाबुश रमेश? यो मर्दूर अभी तक इस मकान में है? वो मेरा बेटा नहीं लाकर सहाब वो बहुत खतरनाग इंसान है दिगंबर बाबु वो न होता तो आपका बचना ही मुश्किल था वो आपका बेटा न सही लेकिन आपकी बीमारी में जिस तरह उसने सिवा की है वो एक बेटा भी नहीं कर सकता हाँ बाबु जी बाबु जी रमे साथ ये शिक्टी दे गए है क्याटको नेटी बाबु दिगंबर नाच जी मुझे अपने किये का बहुत पच्चतावा है मैंने जो कुछ किया वो किसी मजबूरी के कारण काश की मैं वो मजबूरी आपको बता सकता लेकिन शायद अब उसकी नौगत ना आए क्यूंकि मैं आपका मकान छोड़के जा रहा है मेरी नादनियों को ख्षिमा कर दीजेगा आपका दास रमेश दास का बच्चा मेरा किराया लेकर भागना जाता है जोर तो बेटी पकड़ के लाव से जब तक वो किराया नहीं चुकाता इस मकान को खाली नहीं कर सकता जा बेटी अब जूर नहीं किया होगा पकड़ कर आपको रमेश कहा है यह मेरी प्यारे दोस जगत जब यह किठी मिलेगी मैं पानी की सारत गोड में सो रहा हूंगा मेरा जीवन मेरी कंदू पर बोज है मैं यह बोज और नहीं उठा सकता मैं अपनी मौत से गले मिलने जा रहा हूंगा उसी थेंडे तालाग में जो मेरी शांदी के घर के सामने है मेरी तरफ से जाके शांदी से माफी मागने ना पहरा दोस रमेश और आप यहाराम से बैखे उसे मिलने भी नहीं गए अब जाने से फाइदा भी क्या वो तो कब कर मर चुका होगा अजया बोटो भगवान से क्या मांग रही थी पहले तुम बताओ मैंने भगवान से तुम्हें मांग लिया बत सब कुछ प्रभूर से मांग लिया तुझको मांग कर उठते नहीं है हाथ मेरे इस दुआ के बाद मैं जानता हूं तुम्हें पत्नी रूप में पाना मेरे लिए कितना कथी लेकिन आदनी के सुभाई ऐसा है कि जो चीज उसके बूसे के बाहर होती है उसी को पाने की वह सबसे ज्यादा कोशिश करता है चुझके भगवान को पाया नहीं ला सकता है इसलिए इंसान अपना सब कुछ दे कर भी उसे पाने की कोश्ट करता है चादी क्या भगवान मेरे प्रात्ना मान देंगे आख पन करके भगवान का ध्यान करो जवाब मिन जाएगा सबस्क्षा करें छोड़ दो आचल जमाना क्या कहेगा हाँ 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 इन अदाओं का जमाना भी है दीवाना दिवाना क्या कहेगा छोड़ दो आचल जमाना क्या कहेगा हाँ हाँ इन अदाओं का जमाना भी है दीवाना दिवाना क्या कहेगा हाँ हाँ छोड़ दो आचल जमाना क्या कहेगा मैं चली, मैं चली अब खूब छेड़ो प्यार के अफसाने कुछ मौसम है दिवाना, कुछ तुम भी हो दिवाने मैं चली अब खूब छेड़ो प्यार के अफसाने कुछ मौसम है दिवाना, कुछ तुम भी हो दिवाने जरा सुनना, जाने तमनना इतना तो सोच ये मौसम सुहाना क्या कहेगा ओ छोड़ दो आचन दमाना क्या कहेगा हाँ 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 इन अदाओं का जमाना भी है दिवाना दिवाना क्या कहेगा हाँ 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 छोड़ दो आचन दमाना क्या कहेगा यू न देखो जाग जाए प्यार की अंगडाए ये रस्ता ये तनहाई लो दिल ने ठोकर खाई यू न देखो जाग जाए प्यार की अंगडाए ये रस्ता ये तनहाई लो दिल ने ठोकर खाई यही दिन है मसी के सिन है इसको ये होश है अपना देखाना क्या कहेगा छोड़ दो आचन दमाना क्या कहेगा हाँ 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 इन अदाओं का जमाना भी है दिवाना दिवाना क्या कहेगा हाँ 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 छोड़ दो आचन दमाना क्या कहेगा ये बहारे ये फुवारे ये बरस्ता सावन हर ठर कापे है तनमन मिर बैया धर लो का जन अ जिया नँ दिल में समाना एक दिल एक जान है हम तुम जमाना क्या कहेगा हा चोड़ दो आचल जमाना क्या कहेगा हाँ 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 इन अदाओं का जमाना भी है दीवाना दीवाना क्या कहेगा जमाना क्या कहेगा दीवाना क्या कहेगा नहीं आया आपी तक खरमेश का बच्चा उनका बच्चा बाबुजी, उसकी अफ़ तक तो शादी निहीं थे हाँ मेरा मतलब है रमेश अच्छी क्चहरी है मेरे जागने से पहले भाग जाता है मेरे सोने के बाद लॉटता है मैं तो चला बैटी सोने यह है उसके कमरे की चाबी तिराया लाके दे तो चाबी उसे दे दे देना, ये तो बाहर निकाल के दर्वाजा बंद करने न, क्या समझी? समझी बाबुजी, उनको आने तो दीजे मैंने समझे तुम्हारे बाबुजी है, भवान के लिए बत्ती बुचादो, औरना बाबुजी के हाँ तो मेरी शामत आजाएगी सालो, रुमेश, सालो, रुमेश, बोलो, कि राएग के पैसे लाएगे, कैसी घर शाराना बातेंगा स्थिया, ये घर के खुच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् अरे जवाब नहीं तुम्हारा शानो, ये तरकीब तो हर महीं नहीं हो सकती है तुम्हारा शानो, गुड मॉनिंग, कमान पीश, कमान क्या लिख रहे हैं? गानमान, तुम्हार खुस्न की तारीद में मुजबड़ियद लिखा है, कि सुनगी तो तबियत पड़क उठेगी, सुनगी? सुनगी? सुनगू, अर्ज क्या है? मचे नहीं सुनन ये बखवध, मैं पूछती हूं किराया कहा है? किराया? ए मिस्टर, अंदर कैसे आए, मैं पूछता हूँ कैसे आए अंदर, जी वो, जी राया, अच्छा किया तुम आ गए, बहुत अच्छा किया, मैं तो परिशान था, तुम कहा हो, क्यों बेटी, जी हाँ बाबुजी, आप बहुत परिशान थे, अच्छा बेटी, तुमेश को मुझे तुम तो जानती हो, कि मुझे तुमारे श्राबी जीजा जी की सूरत से नवरत है, बाबुजी, लाइए, मैं ही कर देती हूँ, आपको याद नहीं रहेगा, लिस्ट नहीं कर देना, मगर आज हो जाना चाहिए, इसी अच्छा है, शानु, अगर रुपया मनी ओर हो सकती ही, लेकिन इन दिनों में कुछ भी करके पैसे कमाने ही चाहिए, अरे, ये देखा तुमने, क्या, दरिष्टे दयाल, अब तुम्हारे सेरी चैंसिल की शादी हो गई, शादी, नमुम्किन है, ये देखो, ये कैसे रुआ, कम रुआ, मुझे विश्वास नहीं बता, य जरा सामने तु देखो, तुम जानते नहीं, डार्लिंग, आज मैं कितनी खुश हूँ, कितनी खुश, मेरी सहले, हमारी तस्विरे देखकर जलकर खाफ हो जाओ, सब की जबान पर एक ही जुम्ला होगा, बैह साब और चंचर, बैह साब और चंचर, और डार्लिंग, मैं मुझे खुशी है चंचर, कि तुम मुझे से शादी करके इतनी खुश होगी, अज पूशो तो मैंने कभी सोचा भी नहीं था, कि मैं तुम से महबत करने लगूंगी, डार्लिंग, मैं तुम्हारी जिंदगी का रंग बना दूए, मैं साबित करूंगी, तुम यह कैसे साब तुम कुछ शापिंग बारे में कह रहे थी ना, अच्छा तो ऐसा करो, मैंने तुमारे नाम से 50 रा रुपे बैंक में जमा कर दिया, मैं तुमारे जाथ आ नहीं सकता, लेकिन तुम आपसे मैंजर को साथ खे करके जूजी चाहे खरीद लेना, तुम को वक्त हो गया है, मैं है, मैं तो नहीं से 50 रुपे, आप तो मैं सारी दुनिया करे जूजी मालिकन, इस्ते बढ़िया कफ्ले आ गहने फेन कर आप सहां जा रहे हैं? चांसी को जला ले, आज मैं उसे बताना चाहती हूँ मेरे पास क्या नहीं, तौलत है, इज्जत है, दुनिया की हर खुशी है कितनी हसीन है रात, ठी तो नहीं बन गई, कैसे? तुम उसकराएं में कद उपटा लिया और आथासी हो गई रमेश, तुम्हे इतनी मीची बातों किसमें दिखने? मेरी शान है ठांटी आव सेंचर, नास करना, बिना ख़बर के उपर दिलिया है मगर मेरा ख्याल था तुम अकेले होगी कोई बात नहीं, रमेश, यह है उसी कौन है, मैं जान चुके सूरत बुरी नहीं सूरत बुरी नहीं वो तो देखना है देखने वाले देख चुके अच्छा, तो फिर देर किस बात की? शहनाई बजाने वाले चुट्ती बगाया है बड़ी खुश नजर आ रही हूँ मुझे भी तो बताओ कौंसी दौलत में रही हूँ देखी नहीं आपने नहीं तो? शूरत आपका नहीं यह दौलत यह ऐसी है जो नजर नहीं आती फिरुवत दौलत नहीं वहम होगा ठीक कहा आपने सोना और चांदी धूलने वाली निगाहें हर खुशी को वहम हर मुझे खेरे को नजर चज़ोका और हर कहके को फरेब समझ और देखने वालों ने यह भी देखा है जब सोना चांदी नहीं होता तो हर खुशी घम बन जाती है मुस्कुराती कहरे आँसों में डूप जाते हैं और हर कहका फर्याज बन जाता है देखने वालों ने गलत घर में जाके देखा होगा उन्हें इस घर के पता दे दीजिएगा यहां फाका करके भी लोग मुस्कुराते हैं क्यों शाना है देखना है कब तक आखरी सांस साथ बड़ा गहरा प्यार मौल मुस्का है क्यों शांती मैं जाने तुम दश्याजी करने बैठ है छोड़े इन बातों को यह बता शादी के बात कैसे गुज़र रही है देखने से पता नहीं चलता देखने से तो आपके दॉलत के पता चलता है रमेश चंचन बैल साथ को साथ क्यों नहीं लाएं अच्छा यार दिला जिया बैल साथ मेरा इंपिज़र करते होगी बाई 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 बड़े शरीफ हो उसमें जानी क्या क्यों सुना दिया यह क्या सुचते होगी बहुत बुरी तरे जल्पी होगी आज जानी क्यों साथ के खेर लेगा काम, काम, काम अगर काम इतना तयरा था तो मुझे शादे जूंकि काम दिने एक केस बयार कर रहा हो एक इंसान की जिन्दगी और मौत का सवाई सारे जमाने की जिन्दगियों की फिकर है आकसर लेकिन मैं मर्ती हूँ या जीती इसके फिकर नहीं आकसर तुमें हुआ क्या है हुआ क्या आज शादी हुए महना भर हो चुका लेकिन आपका हर दिन अदालत में हर शाम जजशाब किया और हर राज फाइलों में अगर जिन्दगी के इसी धर्रे पर चलना था तो मुझे इस घर में क्यों लाए तुमें इस घर में क्यों लाए उसका जवाब किताब में नहीं मुझे पूछे घर के सजावत के लिए जिस तरह ये काली ने पर्दे ये फर्मी चलाए उसी तरह मुझे भी ले आए आपको औरत की नहीं घर सजाने के लिए इस गुडिया की जरूरत थी मैं जहांता हूं मुझे अपने कामों से फुर्चत हैं लेकिन इसका मत्रद ये तो नहीं कि मुझे तुमारा ख्याल नहीं मेरा ख्याल शायद अगस अपनों में करते होंगे ओके आइम सॉरे आइम सॉरे अच्छा तो अब से तुम्हारे लिए वक्त लिकालने के जरूर कोशिश करें कितनी हसीन चान्मी बित्री पढ़े अगर दुनिया में महबद करने वाले नहीं होते तो भगवान चान्मी राते ही न बनेता चले शट पे चले के लगगा कर दो दूम्हे प्टिव्रे ल यातो उकना。 कर दो कर दो कर दो कर दो प्रह जरो प्रह लगे कर दिए हूँ लेहन है रहुँ तो रहे हुफ वो निगाहे मसताना, देख समाह सुहना, तीर दिल पे चला के, हाँ जड़ा धुक जाना वो निगाहे मसताना, देख समाह सुहना, तीर दिल पे चला के, हाँ जड़ा धुक जाना वो निगाहे मसताना कोई देखे नशीली आँखे मलमल के, दिल कैते बनिन दीवाना शमा करे है इशारे जब जल जल के, कहो क्या करे परवाना कोई देखे नशीली आँखे मलमल के, दिल कैते बनिन दीवाना शमा करे है इशारे जब जल जल के कहो क्या करे परवाना ओ निगाहे मसताना देख समा है सुभाना तीर दिल पे चला के हां जरा धुक जाना दामन बचाना मेरे हाथों से अर्मा के गले से लग जाना जले चांच सितारे जिन बातों से सुन जा वही अफसाना दामन बचाना मेरे हाथों से अर्मा के गले से लग जाना जले चांच सितारे जिन बातों से सुन जा वही अफसाना ओ, ओ, निगाहे मसताना देख समा है सुहाना तीर दिल से चला के जरा धुक जाना ओ, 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 निगाहे मसताना बस्ती के दियों को बुझ जाने दे लहरा के नरुक रुक जाना चाहत का लब को ना माने दे यही प्यार का है जमना बस्ती के दियों को बुझ जाने दे लहरा के नरुक रुक जाना चाहत का लब को ना माने दे यही प्यार का है जमना ओ, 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 निगाहे मसताना देख समा है सुहाना तीर दिल पे चला के जरा धुक जाना ओ, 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 निगाहे मसताना फजए ले झाहे जाऊ the फजए बुड़ देख सी ले घजए ले खिए यही जगजशब्स लेज़ग को नाईशब्स लेज़ग को लेज़ग के अज़ग का लेज़ग को बुक जाना जीजी, कैसी हो जीजी, अच्छी कितने दिन के बाद में गी, जीजा कि हमारे लिया क्या लायो, अबे, अच्छ कहां डालता है, बोतल तो रास्ते में खाली होगी, जबाग, खिल, अच्छा अबा, तुम आ गई, तुम देखने की अफसर तो न रहेगी, ऐसे में कहीं बादी क्या बात है, दुश्मनों की तबियत कुछ ना साथ, मैंने कहाँ कैसी तबियत है आपकी, वही पुरानी शिकायत, फिर तो कोई खत्रे की बात नहीं, पुरानी शिकायत तो जिंदीगी के साथ लगी रहती, शांती, डाक्टर को बलाया है, जीज, वेरी गुड, दवा जाओ, उसे जाकी किराय दियाओ, जीज, वेरी गुड, जाओ, खपड़े उपने बदल के सिखा लो, भूख लगी होगी, भूख से जएदा फ्यास लगी है बभूजी, हाई अलगर सारा पदन तूरता जा रहा है, चलो मा, अब बाबु जी को आराम करने तो, जाओ, जाओ बाबु जी, जरा सहत का ख्याल लखिएगा, क्योंकि दुनिया में आपके सिवा हमें कोई नहीं है पूछने वादे, यही फिप्र लगी रहती है लो जरा जूते के बंद तो खोल, भै तुमारे घर का महल बहुती मनूज ने ज़र आ रहा, इधर तुम बिमार, उधर पिता जी बिमार, घर का घर अश्पताल बना गुआ एक जार फ्योग रिष्टी का इंतिजाम होजा, दिल और जिवाब सरी हो जाएगा बाबुजी की तबियत खराब है, और आँ इस तरह की बातें कर रहे हैं हाए हाए, किस बेवकूफ से पाला पड़ा है, अरे मेरी जान, मैं तो इनकी सहथ के लिए पीना चाहता हूँ और पीने का असली मकसद यही है, कि जहाँ पांच छेपे गले के नीचे उतरे, वहाँ बाबुजी उठकर कसरसी पहलमान की तो टन पेलना चुरू कर देंगे मुझसे ऐसी बेहुदा बाते मत किया करो हाई गज़र, देखो मा, तुम्हारे बाबुजी तो शौक परमाते नहीं, तुम ऐसा करो, अपनी बहन से रुपए मांग लाओ, मैं एक बातिल ले आओ, सुना नहीं, दुकाने बंद हो जाएंगी मैं तुम्हारी शराब के लिए अपनी जरीब बहन से हर्गीज रुपए नहीं मांग सकती अच्छा जी, बाप के धर पहुंचते ही जवान खर गए घुलमत, ऐसा जापा दूगा के अकले ठिकाने आ जाएगी तुम मुझे जान से माल डालो, वगर मैं रुपए नहीं मांगूँगी, नहीं मांगूँगी नहीं मांगूँगी नहीं मांगूँगी जैजी, ये क्या कर रहा हूँ? भाई हम लोग पुराने धर्रे के आदमी हैं, इसी तरह महपत करते हैं भगवान की ये धगड़ा बन करते हैं बाबुजी आजाएंगे तो गजब हो जाएगा तो कुछ पैसे इनायद कीजी ताके मैं बोतल ले हूँ शांती नहीं हर्किस पैसे ना देना, मेरी पास ही कहां ज़र दूँ नहीं कर लो परकाश बाबुजी आगे छोड़ा तो मगा तू छोड़ दू इसलिए कि ये बाप के घर आकर मेरी बीबी नहीं रही या मैसे सुराल आकर बुजदिल हो गया मैं तो वही करूँगा जो मैं चाहता हूं मुझे नहीं मालूम था कि मैंने अपनी बेटी की शादी एक नीच जलील और रहशी इंसान से की है अब तो मालम हो गया धोंस सब जवाते हैं पैसा कोई नहीं निकलता मैं कहता हूं ओमा को छोड़ दे नहीं तो मैं तरह सर फोड़ दूगा पैर कपरम में और दिमाग आसमान पर पैर तो पदमाश बाबजी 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 अच्छे हो जाएंगे ना जाओ बेजी अपने बाबजी के पाफ जाए मुझ पे ज्यादा आप उन्हें तुन सब की जुदूरत से दवा का समय बिश चुका अब दुआ का वर्ट हो अबजी बाबजी अबजी अबजी चान्ती की ख़दा नहीं जीदी इजाजी अभी दवाली कराते होंगे अगरा पानी पिला दे जीदी का बुखाब तो बचता जा रहा है अबजी दवा लाने के लिए यह जानते हुए भी कि उन्हें बीवी की जान से ज्यादा शराब प्यारी है बस यहाँ होगे आप ठेजा बस फिर क्या हुआ तो क्या कहा है हालत नहीं बेख रही हो तुम ठीक कहते है वाकी हालत खराब सी हाय गजा दिन भर की ठकावट तुमारा गम अपना गम पैरों में चक्कर आखों में दम बस तु गया आम क्यों इस्ते प्रकाश की घाप में बीमार पड़िये खरीब श한ती ने कंगन दियaken आपने शराब में वड़ा इए तो स्थर्मारीश आप क्यापर माय आदी स्थर्मारीश चाहिए शर्मारत को आती शांती मेरी साली इसके जेवर गहने तो क्या इससे बेच कर पीतकता हूँ लेकिन मैं आप से पूचता हूँ के आप किस खुशी में एक महने तक इस घर के टुकले तोले रखो जादा गावा की तो यहां से चल्सा कर दूदा चला इनके मुना लगो रमेश चलो यहां से तरो कमन कमन आप किस खुशी कर दोलें वही मेरी सहली है आपकी तारिफ मेरा नाम है चंचर वह तो जाहर होता आप किसी जोहरी की बेटी है जोहरी असे पाँ तक सोना हीरे जवाराथ ऐसा मॉलम होता जैसे किसी जोहरी की तुकान लगे वहां मर जाही है रमेश और शान्ती मिल रही है मुझे उनसे मिलना है हाँ दुरूर मिली है मगर आप समझी नहीं हालत बहुत खराब है शान्ती की बेहन बिमार है याने मेरी बीबी दवा तक को पैसे नहीं अगर कहीं आप अंदर गई और आप को दिर को रुपे मांग बैठे तो तो क्या हुआ तो क्या हुआ कितने रुपेश बठे रहे है थोड़े बहुत है तो दिए दवा लियाओ बिचारी के लिए अब आप अंदर जा सकती है मैं भी दवा पी कर रहा था मिला मतलब है दवा लेकर रहा था दवस्ते दो रोज हो गया जीजाजी को ना डॉक्टर ने देखा है ना दवा मिली है आखिर कब तक वो इस बखार में सुथी रहेगी घबरा नहीं सांजी मैंने तुम्हरे जीजाजी को पैसे दे के दवा लाने भीजा अब ही आ जाएगी जीजाजी जीजाजी क्या हुआ तुम से क्या छुपाँ जीजाजी यह सारे दुख हमारी जीजाजी की कारण है शराब में उन्हें कहीं का न रखा घर में दवा लाने को पैसा नहीं कंगन दिया था वो भी बेचकर शराब पी गए अच्छा मुझे पता नहीं था वह ऐसे हैं क्या बता हूँ तिता जी क्या गए हम पर मुसीबतें टूट पड़ी है रमेश के वकालत कल जाती तो किस तरह गुजारा हो जाता है तुम क्यों नहीं कुछ करती मेरा मतलब है नौकरी करना कोई एद के बाद नहीं नौकरी मुझे कहा मिलेगी नौकरी कहीं तो मिलेगी हाँ यूं तो एक खेटल के मालिक में बहुत अच्छी नौकरी देने को कहा था फिर मेरा स्टेज पर काम करना रमेश को पसंद नहीं ये पसंद का सवाल नहीं शांती जिन्दा रहने का सवाल है तुम्हारी बीमार बहन है दो छोटे भाई बहन है जिनकी तालिम पूरी कराना है उनकी खुश्या ज्यादा प्यारी है या जूटी इज़त सोच लो शांती मैं जानती है लेकिन रमेश को भी तो नाराज नहीं कर सकती नाराज करने की बात नहीं तुम उन्हे समझा सकती हो कि जिस दिन वो कमाने लगेंगे तुम काम छोड़ दो अच्छा बात करूँगी लेकिन अभी तो दीदी का गम मुझे खाया जा रहा है किसनी तकलीफ में है वो और घर में दवातक के लिए पैसे नहीं वो कि बात अब मुझे तक्शल प्जा है वार तुम तुम वकील साहब प्लेटे साफ कर रहे हैं करो करो जबना ये उल्टा है लोग कह गए है कि मैंने लाखों के बर्तन दोए सबरिया तेरे लिए नाराज ना हो ये वकील साहब कहीं एक आज पलेट तूड़ गई तो तनुखा कर जागी अच्छे वाई हमसे चल गई है अजिए तुखके चुखके रुपते रुपते मैंने देखा तुने देखा जादुखोई चल गया चुखके चुखके रुपते रुपते मैंने देखा तुने देखा जादुखोई चल गया हाहा हाहा वो हव्ते ते ते उजी रही सबसेगा और खासकी देखा जाले तक मेंने देखा जादुखके देखा थे रहादी रुपते जाद देखा तक यादीशन की चांजनी थे रागनी थे मैंने देखा तूने देखा जद कोई चली गया चुपके चुपके रुपते रुपते मैंने देखा तूने देखा जद कोई चली गया हाँ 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 फुलत के नेलों अपा उठना कहना ठुप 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 जाना फुलत के नेलों अपा उठना कहना ठुप ठुप जाना वहात मेरा ठाम के तेरा रुप जाना आग आपके पास है और आपको पता नहीं आग बुच चुकी है बुच ही नहीं रास के नीचे दवी चलिए कहिए कैसे आना हुआ आपके मिलने मुझ से असल में आपको और मेरा एक ही जैसे हाल हर शाम शांची थेटर में और हमारे देया सब आफिस में सो मुझ में नहीं आता शाम कैसे काती गया जुझते में क्या कर रहे थे साथ जाना चाहती है खाने के बर्तन दो रहा थे बर्तन? जी बर्तन लेकिन आप बर्तन क्यों थो रहे थे वक्ष बुदारने के लिए कुछ तू करना चाहिए क्या बात कर रहे हैं आप क्या आपके लिए दुनिया में कोई काम नहीं आपके कोई केमत नहीं आखिर ऐसे क्यों सोच लिया आप मैंने नहीं सोचा, दुनिया ने शीलाइक समझा है अगर आप दुनिया के गलत इंसानों के समग जोड़े इसमें दुनिया की क्या खता है मुछे आपको इस हालत में देखके बहुत दुख हो आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताया अपना दुख्रा दूसरों के सामने रोने की मेरी आदत नहीं है चंची लेगी है आप मुझे गय सुमसे लेकिन मैं नहीं आप मेरे पड़ा सुख आपका दुख मेरा दुख है और आपका सुख मेरा सुख मैं आपको इस हालत में नहीं देख सकती आपके जजबाद की नहीं सबर करता हूँ लेकिन आप मेरे लिए कर भी कर सकते है यह नहीं चाहते है आईए मेरे साथ आईए नहीं तो मिस्टर रमेश अगर तुम मेरे यहां काम करो तो मेरा बोच काफी हज़का हो जाए और परफेक्ट वाइस सेंचल मेरा कितना ख्यार रखती है देखो ना मेरा सवाद तुम्हें यू चुट्कियों में हल कर दिया और मेरा भी मिस्टर द्याल मैं जान लड़ा के काम करूँगा इंसान की इज़त उसके काम से होती है और तुम्हें मेरा अस्टर बना कर क्या फायदा हुआ इसका फैसला तो चंचे नहीं करेंगे क्योंकि इन्होंने ही तुम्हार इसकारिश की है जी मुझे याकीन है मिस्स द्याल को मुझे कभी कुछ शिकाश करने का मौका ने लेगा अगर आप समझदार है तो शिकायत होना तो नहीं चाहिए जी खुड़ नाच्च्छ नियाल तो आज हमारा काम या भी ने कर दिया क्या थिया जै जब नौकर कामचोर हूं अच्छा जी, तो कान खोल के सुलो, तब से तुम्हारा नौकर काम नहीं करेगा, उसे दूसरी नौकरी मिल गई दूसरी नौकरी? तुम्हारी थेली चेंचल मुझे ज्याज सहाब का एसिस्टन करवा रही है और तंखा होगी पाम सो रुपया महमार फिर तो अपने ठाग है, ठेटर का काम बन, और कॉन्ट्रेक्ट का क्या होगा? कॉन्ट्रेक्ट फिर तीन मेने का है, इसके बाद चुती, और फिर तुम्हारी तंखा का सफाया शुरू जानो जानती हो आज तुम्हारी आंखो में क्या है? या? वो चमक जिसके मुझे तलार थी, यूना शाख, वो सरूर वाकड़ जो के आज में का सर्फकर से उचा कर देती है आज में तुम्हारा हाथ पोगर के क्या सकता है? या? बनाओगी मेरी रमेश, देख लिए सारे पाइंट्स जी हाँ, आप असकते हैं अरे फिर देखा देना, इसको मुझे एक अलेक्टर के हाँ कानफरन्स को जाना है तो फिर जाना है? अगर आज नहीं ही गया, तो मेरा जजज बनने का चांस मारा जाता है और मेरी हर शाम मारी जाती है, उसका ख्याल ही नहीं है अब मैं किसके साथ जाओ शॉपिंग कर ले? ऐसा करो, तुम रमेश के साथ ते ली जाना? रमेश, जरा ने शॉपिंग को लेगा? जी मैं तो साथ इंपॉंट्स को दर मास्या कर लेता हूँ, भई, कल कर ले ना? दिवफ दिए है जा जाओवा के? ना जा जाओवा भी जाओवा जाओवा है झादी है पुफ क्या हुआ? दर्द क्यों ही कभी कभी दर्द उता है? किसी डॉक्टर को दिखाईए ना कौन ले जाएगा मुझे दॉक्टर को दिखाईए? देयाल साथ का कहते हैं वो ही अगर मेरा ख्याल करते तो ये दर्द ही क्यों उता? सारा बतन तोत रहा है मुझे बुखार भी है, देखे लिए मेरा ख्याल है मुझे भी बुखार हो रहा आपको यहां से शॉपिंग करने जाना है आपको देर हो रही एक दर्जम सिल्की समीजें, तीन सूट, एक जस सूट आपने तो मेरे उपर बहुत खर्टा का डाला है घबरा ये नहीं जो खर्चा करता है वो खर्चा वसूल करना भी जानता है कैसे? बड़े बोले हैं आप समझाना पड़ेगा समझाये ना इस टू अरली एक्शूज मी हाई घजब, कभसे इशारे कर रहा हूं, तुम तो देखती ही नहीं मैंने देखा नहीं हाँ, क्यों देखने लगी हो, तुम से वो पंटू साथ में बैठा है न फर्माई, क्या हाल हाल क्या पूच्ती हो, दिले बेकरार का अभी तक मन्याडर नहीं आठा याद रखिए सब अधा कर दूए मैं रुपए लेने नहीं आई माप कीज़ेगा, मैं खारात नहीं मानता कितने रुपए लिए थे आपसे पचास ना ऐसा कीज़े के क्या पचास और देदी ये पूरे सो हो जाएगे याद दाश के लिए आतानी हो जाएगे हाय घंजब कितनी समझदार होतो देखे आपसे छोटी सी बिंती है बडी सी बडी कहिए परक्या पहता घरजार के शांती से न कहिए के तुम और पंटू साथ में बठते ये भी कोई कहने की बात है है मैंचन नाथ वे देखता क्या है डवर बना मुआ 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 ये तादी के बड़े अच्छे कहां चलिए कहा था चुटी है जल्दी आना अब आये रात के बस बचे मैं तो फ़स जाता तुम गई नहीं गई कहां जाती है अक्ये लिए हाय गजब कमाल के शायर हो यार तुम भी वहाँ चंचल से जट पट और यहाँ शांती से लट पट शर्म नहीं आच कि किसी को दिलावजय बदनाम करते हुए चलो महीं जूता सही लेकिन तुम अपने वकीर साथ से तो पूछो कि इतनी रात गए हुए पूछने की कोई जरूरत में मुझे इंटे पूरा भरोसा है अरे भाई भरोसा तो मुझे भी है लेकिन इतनी रात गए हुए बुड़े दयाल साथ की जवान पत्ने के साथ घुनना भी तो ठीक नहीं और वो भी कहाँ प्राइडा पेशिया वार में जहां चाह के साथ शराब मिलती है आज चाह पिलनी है तो कल मैं नहीं मानती नहीं मानती शांती मैं चंचल को शॉपिन करवाने लगया था वहां से हमसाज पीने चला गया वहीं देर हो गई हाहाहा सुलिया मामूली सी बात थी भीया रमेश ये ललकिये बड़ी जल्कित थी ओड़ी हो चाड़ा आप चाड़ा कुमार हाई गर्दर चक्रिमोटी तुईया दे जल्का मेरा कालना जल्का मेरा कालना बात क्या है बात अजी मैं बढ़ाई देने आया हूँ मुबारक हो तुमारी महबत मेरी कोशिशें रंग ला रही है सुनो कल की बात मैंने शांती से कह दी चुनाचे मिस्पर रमेश और शांती में बोल चाल बन लेकिन मैंने तो यह नहीं कह था अच्छा जी जाने तमन्ना किस्ते आंक में चोली खेल लही है अमा सीवी सी तो बात है तुम्हें जुरुवत है रमेश की उसके प्यार के यह गलत है गलत ज़रा सुनो दिल सब कुछ और कह रहा है देखो मेरी जान मुझे तुमसे कोई लगाओ नहीं नफरत है इसलिए कि तुम मेरी नन्नी मुन्नी ऽंति का दिल तूड़ना चाहती तुमारे पास हीरे हैं जवा राथ है दौलत है श्धि की दौलत रमेश तुम्हे श्धि की दौलत की खेमत χुणानी पड़ए किसको जहरा मैं कि रमेश को श्धि से जुदा करके तुम्हारी बाहों में लानम मेरा काम है, कीमत फिर पाँच हजार, पाँच हजार? हाँ, तुम्हारे जिन्दी के भर आश की की कीमत है, लेकिन शांती और रमेश, ये कैसे मुम्किन हो सकता है? मैं उसे मुम्किन बना दूँगा, शराब के खातेर परकाश क्या नहीं कर सकता, अपनी जान दे सकता है दूसरे की जान ले सकता है, अगर तुम कहो तो द्याल साथ की गर्दन मरोला है, हाँ, हाँ, धर दे, अरे भाई, ये चोरी का प्यार कब तक है, देखो, आज नए साल के खुशी में प्राइड आफ एशिया बार में जबदस प्रोग्राम है, ठेटर कंपनी की तरफ से वहा हाँ पहुचना तुमारा काम है, बाकी जुमा मेरा, लेकिन वहाँ होगा क्या, पुराने साल के बंदन तूटेंगे और नए साल के गड़ बंदन शुरू होंगे, संदे, नहीं संदे, हाई गज़र, आपने में ची बिलाए, हाँ, अरे, अभी तर तुम के याने होई, नही मेरे तब बेची की, मैं कहीं नहीं जाओंगे, यह क्या कहरी हो डाले, कमिशने साहब में मेरे साथ के खुशी में बिलाए, मैं इन बुद्धों से संगा गया, तुम नहीं जानती कितने साथ ले चलने में, आज मुझे कितने खुशी हो रही है, तुमें देखते, सब लोग तुम मेरी किस्वत पर रेश करते हैं, मेरे सर में बहुत दर्दे डाले, लगता है मुझे बुखार भी चल रहा है, मुझे घर ही में रहने दे, ले, अच्छा, तुम्हें के रही ही जाता है, और साथ को जरूर बला लेगा, तुम्हें छाया है, मुझा पर जए अच्छा, सब्सक्राइब काल के इस हृई लगता है, तुम्हें इस्टार्ब करता ही है, अचकी दिनर और डांस के लिए, मेरे नम पर दू सीटे रिजव करती है, जी हा, विल्कुल को नहीं, थैंक्य। कि देखो रमेश यहां आए तो उसे चॉकलेट जा देना नहीं तो शांती को लेकर कहीं और चला जाएगा बस समझ दो एक चॉकलेट खा लिया तो उसे आधी बोतल करना शाह हो जाएगा लुग और डालो रिस्की और के वहां किया करने प्रकाश भावू शरा बहुत है जानता हूँ जो यह फश्में को देना और यह फश्में काकिसा में जो पंटूस ता पैठा है पेठा ना इसको देना जब हुआ इधाना अयि के ज़म है बढ़ हादा हुई है हुआ हुआ हुआ! शम्मा जलती है जैले शम्मा जलती है जैले रात जलती है ठैले जोड़के ऐसे मतल हम नहीं जाने वाले हाई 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 ये निगाहें करते शरावी जिसे चाहें मैं तो भूल गया राहें रात हसी है जवाँ है नजारे जूम चले हम दिल के सहारे रात हसी है जवाँ है नजारे जूम चले हम दिल के सहारे आज कोई हम को न पुकारे रोकती है मेरी राहें मैं की बोतल जैसे बाहें हाई हाई ये निगाहें हाई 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 ये निगाहें करते शरावी जिसे चाहें मैं तो भूल गया राहें यू जो समा बहका बहका हो हम जी जरा बहकें तो मजा हो यू जो समा बहका बहका हो हम जी जरा बहकें तो मजा हो आख पिये और दिल को नशा हो ये इशारे ये अजाएं मैं की बोतल जैसे बाहें हाई हाई ये निगाहें कर दे शरावी जिसे चाहें मैं तो भूल गया राहें हाई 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 याद नहीं याद नहीं मेरा प्यार यहीं है देखो मुझे कुछ होश नहीं है तोबा तोबा ये निगाहें मैं की बोतल जैसे बाहें हाई हाई ये निगाहें हाई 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 ये निगाहें अरे कर दे शरावी जिसे चाहें जिसे चाहें मैं तो भूल गया राहें कोट नाच अरे कर दे शरावी जिसे चाहें मैं तो भूल गया राहें हाई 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 ये निगाहें हाई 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 ये निगाहें अरे कर दे शरावी जिसे चाहें मैं तो भूल गया राहें Hello, my dear. Hello, my dear. शानो भाई, माप करना वो तुम्हे लेने नहीं आसका. चंचल हैना चंचल? तुछ में आने ही नहीं दिया. मैंने उठना चहां पर बैठी जाया. और सच की सुर्थ तुम्मदा आया चाने, मदा आया. ओ, ओ, तुछ भूती क्यों है? तुछ समझती है मैंने शराब पी है शराब. नहीं नहीं चाने मैंने शराब नहीं पीन, मैंने तौप. लमन पिया है, लमनेट. मैंने लमन पिया है. अगर तुम्हे जरा भी शर्म होती, तुछ यहां नहीं आते. चेदे जाओ यहां से, बूर हो जाओ मेरी नजरों से. कहां जा रहे हो, रमिश्ट? चलो वापस. मैंने शर्ड जामर है, मैंने कभी बेज़िती नहीं चाहिए और तुम भी मेरी बेज़िती नहीं कर सकती. थेटर में नाकरी क्या मिलिया, दिमाग ही नहीं मिलता. रमिश्ट! तुम समझती हो, मैं तुम्हारी धंकिया सुनूंगा और यहीं पड़ा रहूंगा? तुम समझती क्या हो, मुझे खरीद लिया है क्या? रमिश्ट! रमिश्ट देखो, वापस चलो, तुम होश में नहीं हो रहा है। मैं अच पूरे होश में हूँ! अगर तुम्हारी वदल की होई निगाहें खुल परचान साओं। रमिश्ट! अगर मुझे ना तुम्हारी परवा है ना तुम्हारे प्राशे की! अगर जीना है तो अपने बल बूते जीओंगा तुम्हारे सहारे नहीं! रमिश्ट! मैं तुम्हें लीजाने दूगी रमिश्ट! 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 वहे अणिय कोो औरॉप है ईन्येक्षील है भी मेरी पत्नी चाहिए खुलब है थाएंवे इन अ थाएंवें लूचेए ते लाएं़ है आ थाएंवे अ जाएंवें है है थाएंवें विग्या मुझे नहीं, पाज से शादी किती इस दौरत में से तुम्हें इक पाई भी लेगे यह है उस्ते के अतामा, जिसमें मैं आरी यादा से मरूं करते मुझे मापको देजे निट्या, क्या है, जोनो टैस्ट पर गया यहाद तो कोई सवार भी ने मिल सकते उते जिए पार मिल सकते चेलो वादा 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 कर अार दिखना ठका प्रट टुझा है और फश्र पर बट्रब टो कर बहुड़ ले भुब ut फ बड़ फ फ दो हम दोने इतने के रिये दर्या किना रहे गए थे वहां हमारे साथ और कोई नहीं था वापसी तो क्योंकि हमारी मोटर पंचे थी और सवारी दर्यापार ही मिल सबती थी इतने हमने दर्यापार चलने का फैसला गिया केस्टी में चप्टू के लेगर किनारे खड़ी थी लेकिन मला कोई न था मैंने कहा यलिये केस्टी सेही चलते है वह मान गए कहस्ती में यह राय न देते कहस्ती वह मेरे बात न मानते है इसमत की बात है मिस्स ग्याज आपको क्या पता था कि कश्ती लहरों में जखोले खाके उलट जाएगी आय गजब क्या खिल लहा है तुम पर ये काला लिवार भगवान करे तुम सदा ही बेवा रहा तुम यहां कैसा है यह भी कोई पूछने की बात है क्या दौलत छोड़ गया है मरने वाला अगर इस दौलत का सही इस्किमाल नहीं किया गया तो बड़ा दुख होगा उस्ती आत्मा को प्रकाश मैं पुलीस को फोन कर दूँगी कि दैल साब का फुन तुमने किया है तुम इतनी बेवक्तूफ नहीं जब तक द्याल साब का वसीयत नामा मेरे पास है तो मेरे खिलाफ कोई कार रवाई नहीं कर सकती जल्दे से पैसे इनायत करो क्यास लग रही है बड़ी समझदार और पैसे की जरूरत हो तो खबर कर दाना शुक्रिया तो कितने गिल हुए उस बात को यही के पंद्राव बीट रोज और कब से तुम सांटी से मूं मिले मेरी के चाटर साथ अगर उसे मेरी परवा होती तो ज़रूर मेरे पास आती और मुझे मना के ले जाती तो मैं मना कर ले जाती गलती भी तुम्हारी और मनाने के लिए भी वह आये तुम्हारे पास मेरी गलती और नहीं तो क्या मैंने को जान बूज के तो पी नहीं थी और उसने ये तक नहीं सोचा कि उस राज चिराज के नैशे में मुझे क्या गुजरी वो तो खरीत हुई कि चंचल ने मुझे देख लिए और अपने घर ले गई वरना सारी रात साड़क पा गुजरती अब तो तुम्हारी हर रात बड़े आराम से गुजरती है चंचल के साथ उसके महल में जगत हम तो उड़ती हुई जड़िया बैचान लेता है क्या बक्ति हो बक नहीं रहा हूँ फर्मा रहा हूँ तुम चंचल के चक्र में शांती को भूल वैथे लेकिन शांती अभी सक्ट में नहीं भूले और वो कभी तुम्हें नहीं भूलेगी जानके है इसमें शेडर जाना छोड़ दिया लोगों से मिलना जुनना बंद कर दिया मैंने कई बार देखा रात को तुमारे कमरे की तरफ आती है तुमारे इंतजार में शटपर तागनों की तरफ घुमती रही जो आंद फिर निकला लगर तुम ना आए जला फिर मेरा दे परूं क्या नहाए जो आंद फिर निकला लगर तुम ना आए जला फिर मेरा दे परूं क्या ना आए जो आंद फिर निकला ये रात कहती है वो दिन जह तेरे ये जानता है दिल के तुम नहीं मेरे ये रात कहती है वो दिन जह तेरे ये जानता है दिल के तुम नहीं मेरे खड़े हो मैं फिर फिर निगाह बिछाए मैं क्या करूं हाए के तुम ना आए चांद फिर निकला मगर तुम ना आए जला फिर मेरा दिल करूं क्या मैं आए चांद फिर निकला तुम नगते सीने से गुआता उचता है लो अब चले आए के दम घुचता है तुम नगते सीने से गुआता उचता है लो अब चले आए के दम घुचता है चला गए तनका बहारों के साए मैं क्या करूं हाए के तुम याद आए चांद फिर निकला मगर तुम ना आए जला पिर मेरा दू करूं क्या ना आए चांद फिर निकला बार जाणद फिर आए नाराज होँ जानल करूं तूम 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 मैं जानती तितू मुझे तो मैं पहले रोज से कह रहा हूँ निकल जाओ मेरी मकां से अभी किसी वक्त बहुत अच्छे तो उस्ता किसी का और उतर रहा है किसी पर जाने दो सुसरे को मुझे तो पहले रोज से मालूम था ये पंची फ़तने वाला नहीं लेकिन तुम थी उसके इश्क मैं पागल मैं कोई बक्वा सुनना नहीं चाहती चले जाओ यहां से आए गंजा इतना घुसा करो कि मेरी जान तो तुम्हारी जवानी फुल जड़ी की तरह भग कर कोला बन जाएगा मारो गोली इसमें गम करने की क्या बात है क्या हम मर गए हैं तुम नहीं जाओगे अच्छा चले जाते हैं मगर हां बात यह है कि कल से आपके घुलाम की हालत बहुत खराब जेब खाली बोटल खाली अगर थोड़ा सा बंदोवस को जातो अच्छी वाद कि अच्छी वाद आपके मेरे हमाले कर दो निकालो यह लब गोर्देश खिलाने को वरना गोली मार दूँगा याद रख परकाश रास्ते का निकमा शराबी नहीं जिन हातों ने ज्याल की जान लिए वो तेरा गलावी घूट सकते हैं जिजा जी आख अब बनाओ अपने खैस उड़ी देर में सारी दुनिया को पता चल जाएगा जैल सापक्पून किस ने किया है लेकिन दर्वादा तो बन था तो सुना कैसे हो गए अगर सुन लिया हो तो अजगर सकते हैं क्यान दो în कि अब शुपना बेकार है तुम्हें सब मेरा राज वालम हो गया मैं तुम्हें जिन्दा नहीं छोड़ सकता था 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 अल्टी शाल्टी था मिया सो ऑगे अब जो आगे तुम मुझे नहीं मार सकती मैं तुम्हारा जीदा हूँ तुम्हारी बहन का पती तुम्हें नहीं मार से देखते देखते कर दो कर दो कर दो कर दो कोली तुमने चलाई आमेर चलो अरे सुनिये मास कीज़े का मिस्स द्याल आपके कंपाउंड वाले कमरे में एक खोन हो गया है खोन? हाँ मुजर्मा को मैंने ग्रिफ्तार कर लिया है मुजर्मा ये गलत है चांटी कभी खोन ने कर सकती इन्होंने खुद इत्बाले जुन किया है मुझे पुलिस टॉके टेलिफून करना है सुना आप में? हाँ, इदी चलिए आए हलो, हैटक्वाटर मैंने स्टेक्टर खन्ना बोलना हूँ दी, हजरत गंच मिस्टर द्याल के बंगले पर खोन हो गया है हाँ, मैंने मुझेमा को जिफ्तार कर लिया रही है तुम पॉरल पहुंचो हाँ, जल्दी करो लास्टर दी मिस्टर दी आपने ब्यान में कहा है कि राज के बारा मजी जबसे आप अपने मकान की सच पर कहल रहे हैं आपने मिस्टर द्याल के बड्रूम के चीशे पर दो पर चाहिया देख पर चाहियों से ऐसा लगता था जैसे कोई मर्द किसी औरत का गला खोट रहा हो ये देखकर आप मिस्टर द्याल कहां गई है क्या आप बता सकती है किसी मार्द किसी से मुसीबत में देखकर उसकी मदद करना इंसानी चाहिए ठीक कहा आपने आपने वहां पहुंच कर देखा कि मिस्टर प्रकाच मिस्टर द्याल का गला घोट रहे हैं तो इंसानी फर्द भूलकर इत्मना जिवाप पूचल गया मिस्टर प्रकाच ने मिस्टर द्याल को छोड़कर आपका प्रिशा शुरू कर दिया क्यों उनका ख्याल था मुझे उनका कोई राज मालुम हो गया है लेकिन आपको कोई राज नहीं मालुम था या अपने उन्हें बताया या अपने बताने की ज़रूरत नहीं संदी इसलिए कि शिकार सामने था रिवाल्बा हाथ में इसलिए कि जीवन भर की मुश्कलों का हल एक लम्हें एक स्थेकंड एक सलमें हो सकता यह गलत है मैंने चाहिए मुझक के खुन नहीं किया हर मुझरेम और हर खुनी ने इसका ड़रे से यही अलपास बराए है मैंने खुन ने किया मैं निर्दोश हूँ लेकि इनसाब के बुकार वो तागा देजिए हर जुर का परदाचा किया है जवाब दीजे काई सच नहीं कि प्रगाजबाओ की मात आप ही गाता हुई हाँ शायद मेरी ही यह शायद किसी है इसलिए कि मुझे याद नहीं मैंने कब गोनी चलाए जब स्कोन सर चर जाता है तो इंसान को अपने कर्टूत भूल जाते मिलाच और मेंबरा ने जूरी मुल्जमा का पुल्स को दिया हो बयान सरसर जूट है मुल्जमा दुनिया को ये जखीन दिलाना चाहती है कि उसने अपने बचाओं में गोली चलाई अगर ये सच होता तो परकाश बाबो की लाश कमरे से गायब नहोती लाश का गायब होना ये थाबित करता है कि मुल्जमा का कोई मददगार भी था अगर कोई मददगार था तो इस खुन की पहले से तेजारी की गई और अगर पहले से तेजारी की गई तो बचाओं का कुछ सवाली कादा नहीं होता ख़च तो ये है मुल्जमा ने परकाश बाबु का खुन अपने बाप की माउच के बदले में किया मरने के पहले बाबु दिगंबा नाथ का परकाश बाबु से खगड़ा हुआ और वो उसी राज बचे मुल्जमा के दिल में परकाश बाबु को माड़ डालने का ख्याल उसी वक्त प्यदा हुआ ख़च ये जुर्म कोई फोरी गुसे का नतिजा नहीं बलकि सोच हमद कर किया गया है देखिए मुल्जमा के शान तेरे को उसने अपने जुर्म का इकपाल किया है लेकि उससे पापका कोई पच्तावा नहीं उसने अपनी बहन की माँ से संदूर मिटा दिया लेकि संद्ध की नदर नहीं जुकी एसी स्कूनी एसी गोड़ पापन ऐसी मुझरमा की कानुन दवा में एक हिसा है भी लाड़ और वो है मौत और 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 वकीले सफाई मुझरमा से कोई सवालाच करना चाहते हैं जी नहीं दो आज की कारवाई खत्म है आपने सवालाच क्यों नहीं किये कोई फाइदा नहीं मिस्ट रमेश मिस्ट चान्ती के एकवार जुरम के बाद इस केस में कोई दाम नहीं जा है आपका मतलब है आप कुछ ना करेंगे फिर पहम की दुरखास की जा सकते हैं मिस्ट रमेश आप वकील दुनिया फैसले का इंतिजार करने की लेकिन आप और मैं जानते हैं फैसला क्या हो जा मौट मैं आपका मूँ मांगी रखम भूंगा वस्ट आप शांती को बचाना मेरे बस में नहीं जाना वो अपने जनूं का इक्रार कर शिक्रीए मिस्ट रमेश आनूं को कोई द्धोका देव ही तो कहा तक है कोई बड़े से बड़ा वकील भी आपकी शांती को नहीं बचा सकता इस इंपॉसिबल आप शेहर के सबसे बड़े वकील हैं आप चाहें तो पुलीस के सारे इल्जाम आप बेकाता बेका सकते हैं दुनिया का कोई वकील शांती को मौत से नहीं बचा सकता है इस केस को लेना बद्धनामी मोल लेना यंद्ध क्या मुझे फासी हो जाए नहीं शानों नहीं तुम बेगुना हो और भगवान बेगुनाहों को तूली पर नहीं चिलाया चाहता शानों मेरी जिंदेगी कर इतना विश्पास ना करो रमेजी तुम्हारा दिल शूप जाएगा तुम गम से पागल हो जाओगे मेरी नहीं हो जाएगा मैं समझती थी मैं तुम्हे खो चुकी थी तुम मेरे नहीं हो काश की अशा हो जाएगा तुम्हे कह रही हो स्याूश तुम्हे को कर मरना आजान था और लब लिए रो नहीं रो नहीं सले, रो ल वूल र्यमेश में अपने लिए सुम्हें मुझे दुख है तुम्हारा कर किसधर से तुम्म मेरे मौत का अखलान 20 कि आख़्ोसे मुझे वे जर्टे देखो मैं तुम्हारी जिन्दगी बचाउंगा आखरी समय तक दश्रक्राएं और Selbst दानट के सामने तुमारे लिए लेड़ूगा शाण। आखरी सांस तक तुम्हान से लागए चाहण। अगर आखरी तुम्हारी स्पुनिया से नहीं जाओपु तुमारा हाथ थामे मेरी तुमारे साचा हूगा यह मी तुमारा हाथ थामे मेरी तुमारे साचा हूगा मुझा रामुट तुमने अपने बयान में कहा है कि खत्व की राज को तुमने एक और तो एक मर्द के पीछे बागें के में वाचते हूँ देखा था क्या तुमने पैशान सकते हूँ करकार मर्द कौन था यह तो हम नहीं देख पाए परन्तु हाँ माफ करना भी क्या जीता की सौगन खाके हम अपनी बेटी के लिए भी जूट ना बोलन उसराग हाथ में तमन चालिए तुम ही उस मरद के पीछे भाग रही थी आपका दवा मुसमी रामू मिस्स देयार के यहां नौपर होने से पहले तुम कहा थे अब बनारस में फरकार और बनारस में गतल के सिलसले में तुम पकड़ा गय थे और तुम्हें पांच बरस की सजा हुई थी क्या यह तही है यहा मायवाद अब जिन्दा है और अब जिन्दा है और अगर आप जोगा का सकते हैं और अगर आप जोगा का सकते हैं तो यह भी मुम्किन है कि प्रकाश बाबू वाकी मरे नहीं और इस वक्ट जबके हम और आप उन्हें बुद्दा समझ रहे हैं वो जिन्दा है मेरी और आप की तरह क्या यह मुम्किन है जी बहुत मुम्किन है मिशिस दयार अफुल के बारे में आपको किस वक्त खबर दो रात के कोई बारा बजी होंगे चब की मुझे प्यास लगी पानी पीने के लिए मैं नीचे उतर रही है कि अचानक दर्वाजा खुला और पुलीस इंस्पेक्टर मिस्टर खन्ना मेरी सहिली शांती का हाथ पकड़ हुए दासे से मैं ने देखा एक सेकंड कन्शLA रात के बारा बजी आपके मकान का दर्वाजा खुलाता है हाँ शयद मेरा नौकर रामू उसे बन करना भूल गया और तो मतलगा असकता है आप भार गई हो प्र गई हो देर्वाजा बताया, हमारी बाते सुनकर मेरा नौकर रामू भी आ गया, मिस्टर खना ने मुझे कहा वो पलीस में फॉन करना चाहते हैं, इसलिए हम सब उपर गए, एक सेकंड चैंचल देवी, उपर जाने वाले हम सब कौम से, ने, मिस्टर खना, शान्ती और रामू, रामू भी, लेकिन लेकिन मिस्टर खना की रिपोर्ट चैसी है कि उपर सिर्फ वो शान्ती देवी और आप गए थी, चाहता कोई नहीं था, उसके बाद आप सब नीचे आए, तो रामू हॉल में भी नहीं था, और नहीं वो आपके साथ तो सुजाड कमरेदा की गया, जहां से मिस्टर प्रता आपके साथ नहीं था, और वो आपके साथ इसलिए नहीं था, जो काम आपने अधूरत छोड़ा था, उससे वो पूरा कर रहा है, इसलिए कि प्रकाश बाबो का खून आपने किया है, आप भी ने उन पर गोली चलाई, उनी आप हैं, चांती देवी नहीं, ओर ओर, ओर, ओर इसलिए सफाई गवा को खातला ठहरा रहे हैं, मुझे यकीन है, उन्हें पूरा एसास है किसी पर बेबुनियाद इल्गाना एक संगीन जुर्म है, मुझे पूरा एसास है, माईलाओ, अगर आपके इल्जामत गलस साथ हुए तो सारी जिम्मेदारी आप पर होगी, लगीन माईलाओ, गवास्ट मालाद नहीं गे सकता है, कप्लों के बढ़ कमरे के दरवाजे बन थे और अंदर परकास बावू और मुझे छानती देवे की सिवार तीसरा कोई नहीं था, मैं भी यही अचकरना चाहता हुए तो माई लगए के बहाब ज़रूर, कमरे के दरवाजे ब जिए लगी ते गोली में शान्ती नहीं बल तो इस शक्त ने चलाई जुद्धानी तरफ खिड़की के पास और खिड़की के पास वो इंसान था जो भाकर वापस मकान के अंदर गया जर्वाज़ा बंद करना पूल रहा जब पुलिस इंस्पेक्टर टालीफोन कर रहा था तो उनका क्या फाइदा था मिस्टर परकाश को मार डालने इसके लिए मैं चल्डेवी से कि तवारात करने के अज़ाज़ चाहूंगा माई लाज़ाज़ा इसके लिए मैं अपने जीवन में मिस्टर द्याल के सिवा और किसी से मोहबत नहीं की मैं अपना सवाल फिर दोराओंगा अब दर्सिन माई लाड वकीले सफाई को गवा के जाती मामला से कोई फरकार नहीं ये कानूनी इखलागी है हरे तुमार से खलब है मिस्टर रमेश मुझे यकीन है इस किसम के सवाला से जो नताइज निकलते हैं उसका आपको पूरा एसास है क्योंकि एक मासून के जिंदगी और मौत का दारो मदार इनी सवालाता है मैं अदाले से दखास करूँगा कि मुझे इन सवाला के इजाज़त दाए मिस्टियाल क्या पूरे यकीन से कह सकती है कि आप ने अपने जीवन में मिस्टियाल के सिवा और किसी से महबबत नहीं की मैं कीता कि सौगन खाके कहते हैं अगर मैंने जीवन में किसी को अपना देवता माना है तो वो मेरे सरग्वासी पती की मैंने देफसा के बारे में नहीं कुछा थे खेर छोड़िये इस बाब को हां तो आपको पता है कि मिस्टर द्याल इलावा आपके किसी जीसी औरत से महबब यह जूट है मैं अपने पती की चाल सेलन के बारे में एक शब्दी सुने को तयार नहीं आप उनकी नाम पर गंड़गी नहीं उचल सकते तो आप यह कहना चाहते हैं कि मिस्टर द्याल शिवा आपका और किसी को नहीं चाहते से दिलाशक उन्हें आपकी महबब का पूरा भरोसा था पूरा भरोसा उन्हें आपके बारे में कोई शक नहीं था तो फिर मिस्टर द्याल ने अपने वसीयत नामे में आपको जायदा से महरूम से किया किस लिए आप पर बचलनी का अजाम लगाया किस लिए आपको नाकाबल भरोसा और बतकार ज़राया जवाब दीजिए यह जूट है फरसर जूट लेकि मिस्टर द्याल की यह तहरीर जूट नहीं हो सकती मैलोड यह स्वर्वास द्याल का वसीयत नामा जिसमें उन्हें अपनी पपनी पर बचलनी का अजाम लगाया और उन्हें अपनी जायदार से महरूम किया क्या वकील सफाय बता सकते हैं कि द्याल साब का यह वसीयत नामा उन्हें कैसे मिला मैलोड यह राज बताने से पहले मैं आदाला से दफास करूदा कि मुझे चैंचल द्याल से कुछ और सवालाद करने दियेगा प्यार देख आपको तैरना आता है जी हाँ द्याल साथ को तैरना नहीं आता है यह बात उस इंसान को मालूं थी जिसने आपके साथ मिलकर मिश्चर द्याल को पानी में तखेला और जब वो डूब रहे थे जूट है मेरे साथ वहाँ कोई नहीं था आपने पहले भी यही कहा था और उसक्त दुनिया ने आपकी बात मान ली थी लेकिन आज नहीं मान जक्ती आपके साथ माँ परकाश बाबुस्टे और इस बात की गवाही यह मला देगा यह है वो मलाह माई लॉड जब तक भगवान बे गुनाहों के साथ है मुझे दौनत के इंसान खरीदने की जरूरत नहीं आप अपने गुनाहों पर पाथ साई के लाच बढ़ ले डालो लेकिन बे गुनाह का खुन फुकार फुकार के कहता है कि मुझरिम कौन है आज है जो जोट उसरफके अिप मतहान है और इंसाफ कहरा है कि मुझरिम का खुन बेस्प्रकॉश ने और अपके जरूरत नहीं लेकिन आपकी निशमीशनों ऑनकी मदद से और आपके इशारे पर बेए मैं अजस्बा illustrate को फिर से जाद दिलाओंगा कि ये मुकदमा प्रकाश बाबू के खून से तालुक रसता है ना कि मिस्टर द्याल की मौत से वकील सफाई ने जोर बयान और ख्यालात की उड़ान से एक अजीब गरीब दास्तां ते यार की से लेकिन सबूत एक नहीं पेश किया मिस्टर द्याल की मौत के बारे में जो कि सुनन कहा हो सकता है वो किसी हब तक कही हो लेकिन इस खकीकत से कैसे हिं कार किया जा सकता है कि प्रकाश बाबू का खून मुदमा शांती देवी के हाथों हुआ ये सही है कि उस कमरे की दानी तरफ की खिर्की का शीजा टूता है और गोली भी दानी तरफ लगी लेकिन ये महद एक इस सफाक ये सफाक शक्त में जरूर डाल सकता है लेकिन पाप को नहीं चुपा सकता है इसलिए कि मुझमा ने गोली चलाने का एक्रार किया है इसलिए कि कटल के वक्त कमरे में वही दोनों थे इसलिए कि कमरे के रहा चंचल देवी के होने का कोई सबूत नहीं मेरे मुझज़ जोस वकीले सफाई का सारा जोरे बयान और ड्रामा या अंदाज एक गुनेगार को नहीं बचा सकता और ये थाबत हो चुका है कि गुनेगार चंचल देवी नहीं मुझमा शांती देवी है और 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 वकीले सफाई को मुझमा के वचाओ में कुछ और कहना है येश मैलोर चंचल देवी इज़ाम लगाने वालों का कहना है कि मिस्टर प्रकाश भात कर आपके कंपाउम में पना लेने आए थे क्या बता सकती है कि वो आपके किया भात चुका है कहीं और को नहीं गाए आपके इस सवाल का जवाब खुद मिस्टर प्रकाश दे सकते हैं अगर वो जिन्दा होते है अगर वो जिन्दा होते है तो क्या आपको भी यकीन है कि वो मर चुके है उन्ती मौत का सारी दुनिया को यकीन है सवाय आपके तो सचता है मेरा ख्याल गलत हो लेकिन कल जाथ जब मैं आपके मकान के बास टहल रहा था तो मैंने एक अजीब मन पर देखा आप जानती होंगी कि आपके कमपाउन में एक तूटा हुआ सबल है मैंने देखा कि राज की तारीशी में एक इंसान नसकबल की छप्रेल हटा का मिजना और बागीचे में कुछ के भागा इसके लिबास चाला था, हासने धंडा और हो लंगरा से चल रहा था बिलकुल मिस्टत परकाश की तरह ये जूट है, सरसर बक्वास ये बक्वास नहीं है, अक्कीकत है चंचल देवी वरना ये वसीयत नमा मुस्तक न पहुंसता खानून इंसाफ से मू मोलने जमाना मासूम का सूली पह चड़ा दे लेकिन आप जानती है परकाश तरगो ली किस ने चलनाई लेकिन शाहब यह प्त अपने मुद्ध जाना था वो मुद्ध नहीं जिन्दा है और उसके साथ खानून जिन्दा है, इंसाफ जिन्दा है यकीन आयत बोने को वो तुम्हारा पाफ थाबित करने को आज अफन उतार कर गवाही देने को आया इंसाफ की पुकार वो ताकत है जिसने हर जूट का परदा चास किया और हर उस मुझ्रिम को जिसने कानून के आंकों में दूल जोगना चाहिए है कानून की तारीक गवाह है कि खुन मुझ्रिम के सर चड़के बोलता है इसी कानून और इसी इंसाफ की पक्रणाज आज आपकी गदन पर रहे चंचल देनी बेज़े इस इंसान को कहिए वो जिस पर आपने गूली चलाए जिसे आपने मुड़ता जाए कहिए वो जो हर्फात में आपका साथ है जीता की सागन खाकर कोई जूट नहीं बोल सकता वरना बहुत में दूबर हो जाएगी बोलिये खुन किसने किया है वरना परकाश के जबान आपके सारे राज ठोल के लग देगी बोलिये असलिए मुझ्म कॉल है वरना परकाश दमाने का अपनी फारिज دक्ता दिका देगा बोलिये गोली कितने जलाई वरना परकाश के खुनी हाठ आती कटिन लरो मैंने गोल ही चलाई मैंने तुम्हे माल ना लगा यासलिये कि तुम मेरे पते के कतल हो लेकिद तुम मेरा बच नहीं बिबार से लोग जाओ आपका ख्याल सीख है चंचल देव और काश बामुवादी मच चुके और उनकी लाश वही है जहां आपने उसी तुपाया मेलाज चंचल देवी ने अपने जिरूम का अकबाल किया मुझे और कुछ नहीं कहना क्योंके मुझेг ममाज शेंची लेवी ने एकबाले जुरम किया है इसलिए भुक्म दिया जाता है को उने फॉरान हटत में ले लिया जाए और मुझेग शेंची इसके साथ रेहा किया जाता थैंकी मैराण नेरुबू अजік बन गया बिगड़ा जमाना तुमको हसा दिया, प्यार सिखा दिया, तुमको हसा दिया, प्यार सिखा दिया शुक्रिया तो शुक्रिया तो की जिये साहब माना जनाब ने फुकारा नहीं, क्या मेरा साथ भी गवारा नहीं मुक्तु में बनने के चल दी ये तनने के वल्ला जवाब तुम्हारा ने